Hello disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास में हम बात करेंगे integers के कुछ क्वेश्चंस की। मैं यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ। यहाँ पर सिक्स क्वेश्चंस दिए हुए हैं। इन सिक्स क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे जिससे कि हमारी प्रैक्टिस हो सके integers के क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एग्जाम्पल से, जो दिया हुआ है नाइन प्लस माइनस फाइव। ठीक है, तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ पर और फिर इसको हम सॉल्व करते हैं। चलिए सॉल्यूशन डाल करके इसको करते हैं। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसको हम सॉल्व करेंगे नाइन अब प्लस माइनस, अब यहाँ ये चीज़ तो आपको आनी चाहिए। ठीक है, प्लस माइनस क्या होता है, प्लस प्लस क्या होता है, माइनस माइनस क्या होता है, माइनस प्लस क्या होता है। ठीक, ये चीज़ आपको आनी चाहिए। अगर आपको ये चीज़ नहीं आती है तो आप मेरी video sign convention by Disciple Nurture Point डाल करके सर्च कर सकते हैं और उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। वहाँ से आप पहले उस वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद इन क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, जिससे कि आपको इसको सॉल्व करने में आसानी होगी। ठीक, तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। अब ये माइनस प्लस, ये प्लस है, ये माइनस है। जब ये आपस में मल्टीप्लाई में है तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, और ये नंबर है फाइव। अब यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर कौन सा सिंबल सिंबल लगा हुआ है, प्लस का। हमने बताया था जहाँ पर कोई सिंबल नहीं होता है वहाँ पर कौन सा होता है, प्लस का सिंबल होता है। तो यहाँ पर प्लस का लगा हुआ है। अब ये प्लस है और ये माइनस है, तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है। मतलब हमें इस नंबर नाइन में से फाइव को माइनस करना होगा। तो जब नाइन माइनस फाइव करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा इसका फोर। तो इसका फाइनल आंसर क्या आ गया, फोर आ गया। ठीक, तो ये रहा इसका सॉल्यूशन। बी बी की बात करें अगर हम तो फाइव प्लस माइनस इलेवन दिया हुआ है। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ये क्वेश्चंस बहुत ही आसान होते हैं। थोड़ा सा अगर आप इसमें ध्यान दे लेंगे कि प्लस माइनस माइनस प्लस क्या होता है तो आप इजीली इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। ठीक, अब देखिए सबसे पहले तो इसको हम करेंगे तो फाइव अब प्लस माइनस, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस। ये चीज़ पता होगी तो आप बहुत ईजिली कर लोगे। अब फिर से वही चीज़ आई, प्लस है यहाँ पर माइनस है, प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है। मतलब हमें फाइव माइनस इलेवन करना है। सबसे पहले तो आप इलेवन और फाइव देखिए, सिर्फ सिंबल को भूल जाइए, तो इसमें हमें माइनस करना है, ये याद रखिए। तो इलेवन माइनस फाइव कितना होगा, इलेवन माइनस फाइव होता है सिक्स। अब यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, देखिए यहाँ पर प्लस का फाइव है, माइनस का इलेवन है, तो यहाँ पर जो आंसर आया है वो सिक्स आया है। बट यहाँ पर आंसर सिर्फ सिक्स नहीं होगा, इसके साथ आपका माइनस भी आएगा। वो क्यों आएगा, वो इसलिए आएगा क्योंकि हमने आपको पहले भी अपनी वीडियोस में बताया था कि जब भी दो नंबर्स आपस में सब्ट्रैक्ट होंगे और एक प्लस का होगा एक माइनस का होगा, तो उसमें सिंबल जो सब्ट्रैक्ट करने के बाद लास्ट में जो फाइनल आंसर आएगा उसमें जो सिंबल लगेगा वो बड़े वाले नंबर के साथ जो सिंबल होगा वो लगेगा। तो यहाँ पर बड़ा नंबर इलेवन है इस और उसके साथ माइनस का सिंबल है, इस वजह से फाइनल आंसर में उसी का सिंबल यहाँ पर लग जाएगा। तो इसका आंसर आएगा माइनस का सिक्स।
अब हम अपने थर्ड वाले एग्जाम्पल की बात करते हैं। थर्ड एग्जाम्पल है हमारे पास minus one plus minus seven. ठीक, अब इसका सॉल्यूशन अगर हम करें तो इसका सॉल्यूशन देखिए क्या होगा, माइनस वन, अब प्लस माइनस, प्लस माइनस होता है माइनस सेवन। अब यहाँ पर दोनों ही माइनस के हो गए, तो अब माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा, माइनस माइनस प्लस होता है, मतलब इन दोनों को नंबर को हमें ऐड करना होगा। तो जब ऐड करेंगे तो सेवन वन एट हो जाएगा, और जब दोनों ही नंबर के साथ माइनस का सिंबल होगा तब भी यहाँ पर माइनस का सिंबल आ जाएगा। तो फाइनल आंसर हमें माइनस एट मिलेगा। अब हम बात करते हैं अपने डी वाले एग्जाम्पल की। डी वाला एग्जाम्पल है हमारे पास minus six plus plus thirteen. ठीक, अब इसको सॉल्यूशन इसका करते हैं। तो अब देखिए माइनस सिक्स प्लस प्लस होता है प्लस, ये हो जाएगा थर्टीन। अब माइनस प्लस माइनस प्लस क्या होता है, माइनस, मतलब इन दोनों को आपस में हमें सब्ट्रैक्ट करना है। तो जब हम इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थर्टीन माइनस सिक्स करेंगे तो हमें मिलेगा सेवन। अब सेवन किसका मिलेगा, प्लस का माइनस का, प्लस का मिलेगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो बड़ा नंबर है थर्टीन उसके साथ प्लस का सिंबल है, इस वजह से आंसर किसका आएगा, प्लस का। तो आप प्लस आप यहाँ पर लगाइए या ना लगाइए, वो ऑब्वियस होता है कि अगर किसी नंबर के पहले कोई नंबर कोई साइन नहीं लगा हुआ है, इसका मतलब वो प्लस का ही नंबर है। ठीक, मूव करते हैं अपने नेक्स्ट ई के बाद ई एग्जाम्पल में। एग्जाम्पल है minus one plus minus three plus minus five. ठीक, इसका सॉल्यूशन करते हैं हम। तो जब इसका सॉल्यूशन करते हैं तो सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं साइन से। तो ये हो जाएगा minus one plus minus minus three plus minus minus five. ठीक, अब हम क्या करेंगे, दो दो पहले दो को सॉल्व करेंगे। तो इसको हम अभी पहले छोड़ देते हैं, इन दोनों को सॉल्व करते हैं। तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, मतलब थ्री और वन ऐड कर देंगे तो फोर आ जाएगा और सिंबल आएगा माइनस का, माइनस फाइव, ऐसे ही हम उतार लेते हैं। अब फिर हमें दो मिल गए, अब इन दोनों को हम सॉल्व कर लेते हैं तो माइनस माइनस होता है प्लस, इन दोनों को ऐड कर लेंगे तो नाइन आ जाएगा और सिंबल आ जाएगा माइनस का। तो फाइनल आंसर हमारे पास नाइन आ गया। अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल एफ, और ये हमारा लास्ट एग्जाम्पल है minus three plus plus eight plus minus three. ठीक है, इसका सोल्यूशन करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा minus three plus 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 होता है eight plus minus minus three. अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इन दोनों को सॉल्व करते हैं, इसको छोड़ देते हैं अभी। तो ये प्लस माइनस माइनस मतलब एट माइनस थ्री करेंगे तो फाइव आ जाएगा। अब फाइव किसका आएगा, प्लस का। क्यों? क्योंकि बड़े के साथ सिंबल प्लस का है। माइनस थ्री उतार लेते हैं यहाँ पर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये प्लस है ये माइनस है, प्लस माइनस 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 करेंगे तो फाइव माइनस थ्री होता है टू, सिंबल आएगा प्लस का क्योंकि बड़े के साथ सिंबल प्लस का है। तो इसका आंसर आ गया टू। आई होप आपको ये छः क्वेश्चंस जो थे यहाँ पर वो आपको समझ में आए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।